हेलो एवरिवन चलिए बनाते हैं एक एकदम अलग और बहुत ही आसान रेसिपी से छोले जिसके आगे आपके रेस्टरॉण के छोले भी हो जाएंगे फीके एक बार इसे रेसिपी से छोले जरूर बनाएं और अगर पसंद आए तो चैनल को भी लाइक, सब्सक्राइब और शियर जरूर करें छोले बनाने के लिए सबसे पहले ले लिया है अदा किलो छोले इसे रात में अच्छे से साफ करके भिगो दिया है इसे उबालना नहीं है पैन में ले रही हूँ दो चमच के लगभग तेल और तीन बड़े प्याज बार एक काट लिया है इस तरह से लैसन, मिर्च, अदरक अभी नहीं है मेरे पास मैं आगे डालूंगी लैसन, मिर्च, दो सुखी लाल मिर्च और प्याज सब एक साथ डाल कर मीडियम फ्लेम पर इसे मिक्स करके ढखकर गोल्डन ब्राउन होने तक हमें प्याज को पकाना है इसे बीच-बीच में चलाते रहें आप प्याज फ्राई करने के लिए एक दो चमज तेल और बढ़ा सकती है इससे फटा-फटी फ्राई हो जाएगा मैं घर में थोड़ा कम तेल मसाला यूज करती हूँ लेकिन यकीन मानिए बहुत ही कम तेल में ये रेश्टराउन से भी अच्छे स्वात का छुला आपका तियार होगा जब तक प्याज हमारे रेडी हो रहे हैं चलिए मसाला एक बोल में ले लेते हैं यहां ले रही हूँ देड़ चमज धन्या पाउडर एक चमज जीरा पाउडर आदा चमज के लगभकाली मिर्च पाउडर छोटा चमज अल्दी पाउडर एक चमज लाल मिर्च पाउडर और गैस यहाँ पर ओफ करें और इसे ठंडा करके मिक्सी में इसका हम पेस्ट बना लेंगे अब गैस पे चड़ार योगी कूकर इसमें डाला है तू टेबल स्पून के लगबग ओयल और यह अच्छे से गरम हो जाए तो तड़का डालेंगे एक बड़ी लाइची क्रश करके ते जीरा चटकने लगे तो हमें मसाला डालना है पौडर फॉर्म में डालना है तो फ्लेम को तुरंत ही लो करेंगे इसके बाद मसाला डालेंगे मसाले को फटा फट चलाएं और साथ ही मैं एक चरह सा चना डालके मिक्स करें जिससे मसाला हमारा जलेना और अब सारे चने को कू हमारा ठंडा हो गया है तो अब इसे भी मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे फाइन पेश्ट रेडी करना हमें इसमें बहुत देर तक हमें प्याज मसाला बूरना नहीं है और छोले बटूरे चावल पूरी सब के साथ बहुत अच्छे लगते हैं चने हमारे लगभ ग्रेवी के लिए पानी आप अब शक्तान उसरा डाले शूपा बनाना है तो थोड़ा कम पानी डाले ओ यह छोले आपको राइस के साथ बहुत अच्छे लगेंगे तो ग्रेवी अपने अभिशकतान उसर पानी डालके पूखर बंद करें एक 10 सीटी और लगभग आदा घंटा लो फ्लेम पर छोले को पकने दे छोले हमारे पक गए हैं आप एक चना दबा कर चेक कर लें और चटपटा बनाने के लिए मैं यहां डाल रही हूँ एक चमचम चूर पाउडर आप चाहें तो उसकी जगा इमली का पल्प भी डाल सकते हैं सर्व करने के लिए छोले हमारे रेडी हैं तिहार हो बच्चों का बर्तेडे हो या फिर आपका संडे फटा फट यह चोले आप बना लेंगे अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें थैंक यू